शिक्षक भर्ती परीक्षा जो बीपीएससी की ओर से आयोजित की जा रही थी वो अपने तय समय पर होगा। बीएड और डीएलएड को लेकर जो कंफ्यूजन क्रिएट किया गया था या कंफ्यूजन क्रिएट हुआ था वो दूर हो गया है। और आपको बता दें कि बीएड पास सभी वैसे अभ्यर्थी जो प्राथमिक शिक्षक की परीक्षा देने के लिए योग्य होंगे जिन्होंने फॉर्म भरा है। हालांकि रिजल्ट आएगा या नहीं ये तय होगा ncte यानी national council of teacher education के आदेश पर। दरअसल बिहार में 1,70,000 से ज्यादा शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया जारी है और बहाली के लिए 24, 25 और 26 अगस्त को परीक्षा होनी है। लेकिन इस बीच सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश आया और अभ्यर्थी संशय में आ गए। अब बीपीएससी ने साफ कर दिया कि जिन अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए फॉर्म भरा है सभी परीक्षा देने के योग्य होंगे। और प्राथमिक शिक्षक के लिए 7,70,000 अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया है, जिनमें 3,80,000 डीएलएड पास हैं, जबकि 3,90,000 बीएड पास हैं।
हमारे पास जितने अगर अलग अलग भी कर लेते हैं तो भी हमारे पास डिप्लोमाधारी लगभग वैकेंसी का पाँच गुना अभ्यर्थी हैं। और बल्कि आप लोगों को ध्यान होगा कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने इसी बात को आधार बनाते हुए एक तीखी टिप्पणी किया है कि जब राजस्थान के कॉन्टेक्स्ट में कि जब अभ्यर्थी डिप्लोमा अभ्यर्थी जब पर्याप्त संख्या में उपलब्ध थे तो क्या कारण था कि डिप्लोमा या बीएड को और ब्रिज कोर्स के माध्यम से उनको मौका दिया जाए, कोई औचित्य नहीं था उसका। ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने साफ-साफ अपनी तीखी टिप्पणी में किया है। और यही कारण भी है कि हमारे पास जब पर्याप्त संख्या में डिप्लोमा अभ्यर्थी हैं तो वैसी स्थिति में हमारे पास कोई औचित्य नहीं है कि हम परीक्षा को स्टे करें या परीक्षा फल को स्टे करें।
तो बीपीएससी परीक्षा को लेकर कंफ्यूजन फिलहाल दूर करने की कोशिश हो गई है और हमारे साथ हमारे संवाददाता आशुतोष हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। आशुतोष, बीपीएससी की परीक्षा तय समय पर होगी, b.ed वर्सेस डीएलएड को लेकर जो कंफ्यूजन है उसको दूर कर दिया गया है, लेकिन मैं जहां तक समझ पा रहा हूं कंफ्यूजन तो दूर हुआ लेकिन असमंजस की स्थिति बरकरार है। आप डिफाइन कीजिए।
नहीं, बिल्कुल, और जो परिस्थितियां बन रही हैं उसके मुताबिक भले ही बीपीएससी के चेयरमैन ने ये सभी उम्मीदवारों को कहा है कि आप एग्जाम में ज़रूर शामिल हों और ख़ासतौर से जो बीएड की योग्यता रखते हैं उनको भी, उन अभ्यर्थियों को भी कहा है कि आप एग्जाम में ज़रूर शामिल हों। लेकिन सबसे बड़ी बात जो निकलकर सामने आई है, जो रिजल्ट आएगा उसमें जो डिप्लोमाधारी हैं उनका रिजल्ट पहले आ जाएगा, क्योंकि सारी तस्वीरें बिल्कुल साफ है, उनके लिए कहीं इफपट नहीं है। परेशानी कहाँ है? तो परेशानी बीएड की डिग्री जिनके पास है, परेशानी उन लोगों के लिए है, उन अभ्यर्थियों के लिए है, क्योंकि उनका रिजल्ट हो सकता है कुछ समय के लिए रोका जाए, क्योंकि जब तक आ, आ, कोई फाइनल कोई रेगुलेशन नहीं आ जाता है, या फिर जो बीपीएससी के चेयरमैन थे उनका कहना था कि अगर गवर्नमेंट कुछ सोचती है तब हो सकता है रिजल्ट रोका जा सकता है, या फिर अगर कोई अभ्यर्थी कोर्ट चले जाते हैं तब हो सकता है रिजल्ट रोकना पड़ जाए। तो फिलहाल परिस्थितियाँ ये हैं कि एग्ज़ाम तो ज़रूर होगा और सबसे अच्छी बात ये है कि खुद चेयरमैन ने कहा है कि उनके पास डिप्लोमाधारी इतने कैंडिडेट हैं, तीन लाख अस्सी हज़ार के आसपास कैंडिडेट हैं, चूँकि जो वैकेंसी है उससे ज़्यादा कैंडिडेट हैं, इसलिए कहीं कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर जिनके पास बीएड की डिग्री है उन अभ्यर्थियों के लिए अभी भी संशय की स्थिति बरकरार है, लेकिन एग्ज़ाम में वो बैठ सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। लेकिन शिक्षक वो बनेंगे इस पर अभी भी संशय बरकरार है, क्योंकि कई if but हैं उसमें भी, और उस सवाल का जवाब ढूंढना आ, मेरे ख्याल से सरकार के लिए भी अहम होगा। अगर कोई शिक्षक अभ्यर्थी अगर कोर्ट नहीं जाते हैं तो कोई परेशानी की बात नहीं है, तब तो फिर रिजल्ट भी आसानी से आ जाएगा। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि एग्ज़ाम होने के बाद सितंबर में 20 से 25 सितंबर के बीच रिजल्ट आ जाएगा, ये एक अच्छी बात है। negative marking नहीं हो रही है, पहली मतलब एकदम साफ तौर पर कहा गया है कि पहला अटैम्प्ट है और इस अटैम्प्ट में negative marking नहीं की जा रही है। तो ये कुछ अच्छी बातें हैं, लेकिन कुछ संशय अभी भी बरकरार है।
चलिए।